AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं कि UP triple S C latest update today. तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से आज की क्या है अपडेट देख लेते हैं। वहीं upsssc exam calendar update, तो वहीं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो है इलाहाबाद प्रयागराज की क्या है अपडेट उसको देख लेते हैं। Answer की अपडेट और शॉर्ट लिस्टिंग अपडेट टुडे, यानी किन परीक्षाओं की आंसर की की अपडेट है और किन की शॉर्ट लिस्टिंग की अपडेट है। वहीं एक न्यूज साथ में और लगी है कि यूपीपीएससी से कम नहीं बीपीएससी। तो चलिए ये, ये भी एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ है कि सोचिए क्या हो रहा है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। ओके, चलिए देखते हैं। ये देखिए, कल देर शाम जो है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पिकअप भवन तृतीय तल गोमती नगर द्वारा 15 मार्च 2024 को एक आवश्यक सूचना जारी की गई कि आयोग के विज्ञापन संख्या जीरो टू परीक्षा अब्लिक दो हज़ार बाईस अनुदेशक मुख्य परीक्षा मीन्स ITI जो है इंस्ट्रक्टर की जो मुख्य परीक्षा की लिखित परीक्षा दिनांक 25 फरवरी 2024 को आयोजित की गई थी। उक्त के क्रम में प्रश्नगत परीक्षा से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि दिनांक 25 फरवरी 2024 को संपन्न लिखित परीक्षा के मास्टर सेट की अनंतिम उत्तर कुंजी आयोग की website U P triple S C dot G O V dot in पर उपलब्ध है। वहां से दी गई लिंक पर आप अपनी मास्टर सेट आंसर की अपलोड करके आप अपना मिलान कर सकते हैं। संबंधित अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि उपर्युक्त लिंक पर उपलब्ध उत्तर कुंजी पर यदि कोई आपत्ति हो तो यह आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध आपत्ति दर्ज करने संबंधी लिंक चरण प्रक्रिया जो है निम्नांकित प्रकार से दी गई है। कहने का मतलब अगर आंसर की में किसी को कोई आपत्ति है तो आपत्ति भी दर्ज कर सकता है। ये आपत्ति दर्ज करने के पॉइंट हैं, इनको आप रीड कर सकते हैं। और अभ्यर्थी उपर्युक्त लिंक के माध्यम से ही अनंतिम उत्तर कुंजी पर अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज कर सकते हैं। कहने मतलब आपत्ति जो है ऑनलाइन ही दर्ज हो सकती है। अन्य किसी माध्यम से जैसे डाक या प्रत्यावेदन द्वारा उत्तर कुंजी के संबंध में दी गई आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। सूच्य है कि आपत्ति दर्ज करने की अंतिम तिथि 21 मार्च 2024 है। कहने का मतलब 21 मार्च तक ही आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। उक्त तिथि के उपरांत आपत्ति दर्ज करने की सुविधा स्वतः समाप्त हो जाएगी। कहने मतलब 21 तारीख के बाद ये आपत्ति वाला जो आइटम वो हट जाएगा। तो ये थी ITI instructor means ITI अनुदेशक भर्ती परीक्षा 2022 की अपडेट। चलिए वहीं अगली अपडेट भी देख लेते हैं। शॉर्ट लिस्टिंग की मैंने बात किया था, तो जस्ट एक दिन उससे भी पूर्व में चौदह तारीख को जूनियर असिस्टेंट भर्ती, कनिष्ठ सहायक भर्ती अपडेट, जो कि बड़े पदों की भर्ती पचपन बारह, पाँच हज़ार पाँच सौ बारह पदों की भर्ती, उसकी शॉर्टलिस्टिंग की अपडेट आई और उसमें शॉर्टलिस्ट में जो है बहुत दिख रहे हैं चौदह मार्च को कि अनारक्षित की कटाफ पंद्रह दशमलव दो दो, वहीं अनुसूचित जाति की भी पंद्रह दशमलव दो दो और वहीं अनुसूचित जनजाति की तीन दशमलव आठ सात, तो अन्य पिछड़ा वर्ग पंद्रह दशमलव दो दो और ई डब्ल्यू एस भी पंद्रह दशमलव दो दो। कहने का मतलब बहुत कम पेट की कटाफ गई, ये पेट 2022 के आधार की कटाफ थी। वहीं देख रहे हैं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, इनकी संख्या बहुत कम होने के कारण सभी को लिया गया है। भूतपूर्व सैनिक हैं, महिला भी सभी सम्मिलित हैं, उत्कृष्ट खिलाड़ी भी सभी सम्मिलित हैं और दिव्यांगजन की कुछ अपडेट है। ठीक है, अब चलिए वहीं एक चीज आपको और दिया गया था, यूपीपीएससी की अपडेट। यूपीपीएससी जब से आरओ एआरओ भर्ती परीक्षा 11 फरवरी 2024 को हुई और उसके बाद पेपर जो है चूंकि लीक हुआ, तब से वास्तव में यूपीपीएससी में भी खरमंडलाचार मच गया। कहने का मतलब जब पीसीएस प्री की परीक्षा टल गई तो अन्य परीक्षाएं भी टलती चली जा रही हैं और सब राम भरोसे होती जा रही। कहने मतलब जो भी इनकी इनका कैलेंडर है, वार्षिक कैलेंडर, वो सब बेकार होता नजर आ रहा है। चलिए विज्ञप्ति क्या है, 15 मार्च 2024 की है। कार्यालय लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश प्रयागराज, दिनांक 15 मार्च 2024 की कल देर शाम की अपडेट है। विज्ञप्ति है कि एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली आगामी प्रारंभिक परीक्षाएं जैसे स्टाफ नर्स, यूनानी आयुर्वेदिक पुरुष महिला परीक्षा 2023, सहायक नगर नियोजक परीक्षा 2023 तथा अपर निजी सचिव परीक्षा 2023, शॉर्ट हैंड टाइपिंग व स्टाफ नर्स एलोपैथी पुरुष महिला मुख्य परीक्षा 2023 अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। एतत् एतत् द्वारा नया संशोधित परीक्षा कैलेंडर शीघ्र अतिशीघ्र जो है जारी किया जाएगा। कहने का मतलब यूपीपीएससी भी खबड़ा सा गया है आर ओ ए आर ओ की पेपर लीक मामले से, उसी में आर ओ ए आर ओ की भी चूंकि परीक्षा करानी है। हालांकि बैठक हुई थी, उस बैठक में यही सामने आया था कि जुलाई के अंतिम सप्ताह तक आर ओ ए आर ओ की भर्ती परीक्षा हो सकती है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं कि यूपीपीएससी से बीपीएससी कम नहीं, तो अब तो किसी भी प्रदेश में कुछ जितनी भी भर्ती परीक्षाएं हैं सब वो नकल माफियाओं के हाथ लग जाती है, अर्थात मुन्ना भाई के हाथ में चल रही हैं। हालांकि यूपी में पहले आर ओ ए आर ओ भर्ती परीक्षा हुई, उसके बाद उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा हुई और दोनों ही पेपर लीक मामले में नम, अव्वल नंबर पर वह रहे और वहाँ ये हुआ कि मुख्यमंत्री जी को खुद सामने आके सभी दोनों परीक्षाओं को निरस्त करना पड़ा। अब देखने की बात ये होगी कि बिहार में क्या दशा होती है। आप देख भी रहे हैं बिहार में बीपीएससी टीआरई थ्री का पेपर लीक हिरासत में 200 छात्रों को हिरासत में लिया गया है। हालांकि देखने की बात होगी, क्योंकि कल देर शाम जो है सभी मीडिया पर जो है अच्छे ढंग से बीपीएससी टीआरई थ्री का जो भी पेपर हुआ उसकी धज्जियां किस ढंग से उड़ी वो देखने की बात थी। तो कोई भी भर्ती परीक्षा हो, इन मुन्ना भाई के हाथ से बच नहीं पा रही है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। कोई अपडेट न मिलती है तो आपके समक्ष जरूर हाजिर होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you.